आपको लगता हुआ कि शैंक्स सबसे जादे फैन फेवरिट करेक्टर है और जिसे सब को इस स्क्रीन पर बहुत जादे देखना चाहता है बट लेट मी टेल यू कि शैंक्स इवन मंकी ड्री ड्रागन से भी जादे स्क्रीन टाइम पाया हुआ है अगर लेट था बात करेंगे तो हम बारे में कुछ भी नहीं जाते हैं उस से कहीं जादे हम शैंक्स के बारे में जानते हैं कि आखें लुफी के पापा चीज क्या है यजिए बैने टाइम वेश्ट किये जेंटली बाई इंट्रो लगा दो हमें कहीं पे भी ये नहीं बताया गया कि लूफी के पापाये के मंकी जो ड्रैगन कितने स्ट्रॉंग है However, it should be of no surprise कि ड्रैगन के पास actually power है एक यॉंको को defeat करने की देखो हमें आप पर ये ध्यान रखना जाए कि ड्रैगन एक यॉंको नहीं है और वो बाकी यॉंको उसकी तरह घूम घूम के territory पे कबजा और forming alliances ये सब नहीं करता येस लेकिन हमने उसको लोगो को recruit करते हुए देखा है revolutionary army में इसका मतलब ये नहीं है कि वो किसी जगें पे कबजा करके वहां रहने लगा काइड होगे जैसे मैं यहाँ पर इसलिए कह रहा हूँ कि dragon के पास ही यॉंको को defeat करने की ability है because हमने already देख रखा है कि उसने smoker को बहुत आराम से रोक लिया था which in turn means कि उसके पास हाकी की ability है नहीं तो वो smoker को touch पी ने कर पाता then directly या indirectly वो एक काफी strong character है वरना वो ऐसे ही world government and I don't know how many countless लोग की help करने के लिए वो लोगों से बिढ़ा है वो ये काम नहीं करता and also हमें ये fact नहीं भूलना चाहिए कि उसने black beard के invasion को भी escape किया है मैं ये ने बोला कि black beard उस बंदे से जाएदे ताकत हो रहे the fact black beard के सभी के सभी crew members बहुत ही जादे strong devil fruit users है मतलब कि अगर dragon वहां से अपने और अपने army को बचा के निकला then it means a big thing usually जब भी आप किसी strong character से fight कर रहे होते हो तो आपको mostly अके लिए engage करना चाहिए अगर आप उस जंगे पे सबसे strongest हो रहे है आपके partners को या फिर crew members को problem हो सकती है which we have already seen in the marine for dark वैसे unlike God Valley में आपने देखा हो कि महाँ पे कोई भी casualty नहीं थी इसलिए Garp और Roger and even Rocks Pirates भी all out जाके fight कर रहे थे इतना कि वो island ही गायब हो गया तो क्या dragon बस एक strong character है या फिर सिर्फ एक hype being the world's most wanted man and dangerous criminal while the world government won't actively hunt you ये actually में काफी कुछ बताता है देखो आप ऐसे समझो कि आप दुनिया के सबसे आदे wanted man हो और government आपके पीछे नहीं पड़ी आपके पीछे FBI या कुछ भी नहीं पड़ा है it means a lot ना मतलब आपकी पहुच कहीं तो होगी या तो directly world government आपके डरती है problem आएगी ये करने में like permission लेना five elder से और भी ऐसी दिक्कते आएंगी लेकिन वो लोग ऐसा कर लेंगे अब इतनी force और इतनी strong and powerful लोग admiral होने के बाद भी वो अभी तक dragon को नहीं पकड रहे है तो सच में monkey dragon is something else वो सच में बहुत यादे strong character है कि world government अभी तक उसे पकड नहीं पाई being the world's most wanted man या फिर most wanted criminals उसके bounty के बारे में बहुत कुछ बताता है हमने अभी तक सबसे highest bounty देखी है Goldie Roger की बट उसे भी most wanted man के नाम से नहीं बोला जाता the only man to hold such a title is monkey the dragon which actually means that he kind of has a higher bounty अगर हम उसको top bounty holders के बीच में रखें वैसे अगर हम इसके powers के anime में reference के बारे में बात करें तो काफी सारे ऐसे scenes है जहां पर actually हमें थोड़ा बहुत insight दिया गया है कि आखिर dragon की power levels क्या हो सकती है सबसे पहले चीज़ अगर आप notice करोगे तो जब लूफी याद मरा हो गया था impel down में तब उसके जिन्दा रहने के will को देखके इवन इवान कौव ने भी ये बात बोल दी थी कि ऐसा सिर्फ इसी लिए है क्योंकि तुम dragon के बेटे हो अगर हम knowledge के मामले में बात करें तो yes monkey do dragon के पास void centuries से related काफी सारी knowledge है मुझे ऐसा लगता है और अभी latest के chapter में इस बात को indirectly confirm भी किया गया है so अगर आप मांगा से caught up नहीं हो तो कोई कि spoiler for you Ohara Island पे बश्टर कॉल होने के बाद and even tree of knowledge के जलने के बाद भी वहाँ की जितने भी knowledge थी और जो भी किताबी थी उन्हें एक पानी से भर हुए गड़े में फेक दिया गया था जिससे वो सही सलामत बज़ गई थी और जब वहारा जलके राक हो गया था तो वहाँ पर वेगा पंक और ड्रैगन आये थे यहीं से वेगा पंक को अपनी सारी knowledge मिली और ड्रैगन ने भी यह सारी चीज़ें देखके डिसाइड कर लिया कि वो एक ऐसी आर्मी बनाएगा कि वो वर्ल्ड गॉर्मेंट की यह सारी हैवानियत को रोक पाए नो मेरा ब्रेन यह मानने को राजी नहीं हो रहा कि ड्रैगन के पास काफी जादे knowledge है जिस वर्ल्ड गॉर्मेंट उससे डरती है वो इस knowledge को सभी यहों को और मेभी पूरे वर्ल्ड में फैला दे तो जो बावाल मचेगा वो इमेजन भी ने किया जा सकता सेम लाइक रॉजर सेइंग अबाट वन पीस ट्रेजर एंड ओल्ल मैं वाइड बीड सेइंग तट वैसे कर अब ड्रैगन के नाम पे भी नोटिस करो के तुछ कम नहीं है तो मैं याद होगा कि जब मरीन फोर्ड हुआ था तो कैसे सिर्फ ड्रैगन का नाम सुनके ही मरीन सोलियर्स की गांड फट गई थी इस्पेशली अकाइनु जो कि कॉंस्टेंटली लूफी को सॉन ओफ ड्रैगन के नाम से बुला रहा था अब ऐसे करने के पीज़े कोई सिंबल सा रीजन तो होगा ने और कंसेडरेंग कि र्रैगन कोई पाइरेट नहीं है इस डेफिनिटली मीन्स कि उसने खजाना लूटने से भी बहुत बड़ा बड़ा कांड किया है आप सोच रहें कि अगर उसने इतने बड़े-बड़े कांड की हैं तो आपको क्यों नहीं पता देखो हम जो भी वन पीस में देखते हैं उसमें most of the जो पार्ट होता है वो सब कुछ हम स्ट्रो हैट्स के परस्पेक्टिव से देखते हैं कि आपके इस समय लूफी और उसके क्रिव क्या चीज़ देख रहे हैं क्या वो एक्सपिरेंस कर रहे हैं वही चीज़ हमें भी देखने को मिलती है हमें rarely किसी और करेक्टर की परस्पेक्टिव से स्टोरी दिखाया जाता है और जब ऐसा होता तो most likely शैंक्स या वाइट बेट के नाम पर होता है और ये चीज़ याद रखो कि कुछ भी हो जाए वर्ल्ल गवर्मेंट कभी भी ड्रैगन के किये हुए कांट को पबलिक में नहीं जाने दे सकती परना उनका नाम बहुत जादे खराब हो जाएगा और रेवलुशनरी आर्मी को और भी जादे सपोर्ट मिलने लगेगा जो कि हमने अभी रिसेंट में होते हुए देखा कैसे साबो वो फ्लेम एंपरर डिकलेर कर दिया गया फ्लेम एंपरर डिकलेर होना कोई छोटी बात नहीं है मतलब टेक्निकली लूफी के पापा का नाम ही बहुत है किसी मरीन सोल्जर्स को यह याद दिलाने के लिए कि बेटा अगर हाथ लगाया तो तू जानता नहीं मेरा बाप कौन है जब यह दोनों चीज़ें एक साथ मिल जाती है ना इट बिकमस इवन मोर डेंजरस कि कोई ड्रैगन के साथ उल्टे तरीके से इनवाल्व हो गारप के कांड ओलेडी वन पीस में बहुत फेमस है जब किसी बंदे को यह पता चले कि हाँ यह बंदा गाप का बेटा है तो बाई उल्लेडी उसका नाम बहुत बड़ा हो चुका है उसके उपर से ड्रैगन ने अपने कांड की यह है तो यू नो वाट शेटर सी होल्ड सिन दी वर्ल्ड ओव उन पीस रेवुलूशनरी आर्मी के बारे में हम उतना नहीं जानते बस इतने ही लगे थे और ड्रैगन के रेवुलूशनरी आर्मी ने मरी जोई जैसी जगें पर भी तबाई मचा दी थी आर्ट कमांडर के साथ वर्ल गॉर्मेंट की सब से सीव जगें पर हमला करना और वहां से सभी के सभी का जिंदा बचके बाहर निकलना ये बताता है कि आखिर बंदे कितने स्किल्ड हैं उसके आर्मी पे वैसे इनकी पावर्स का अंदास अदेने के लिए मैं आपको थोड़ी बहुत चीज़े बता सकता हूँ आपको याद है कि कैसे लो लुषा किंग्डम पे पीच बेर्ड पायर士 अटैक कर रहे थे अब ही सीन एक्चली में काफी अंदरिटटेड़ है और काफी साय converge हों खूँ आप इसे लिए उन्मैं प्लैक बीर्ड पायरТ के ही मेंबर है ये सारे के सारे बहुत ही आराम से मिलके मरीन्स को हरा दिये थे जो भी वहाँ पलूलू शेकिंडम की प्रोटेक्शन में थे बर्ड रेवलुशनरी आर्मी ने मिलके इन सब का सफाया कर दिया ठीक उसी टाइम पे हमें बेलो बैटी भी देखने को मिली थी जो कि एक्चली में काफी स्ट्रॉंग डेलफूर्ट यूजर है तो इससे आप बंदाता लगा सकते हो कि या कि रेवलुशनरी आर्मी कितनी स्ट्रॉंग हो सकती है वैसे बताने की जरूरत नहीं क्योंकि इना जुमा एंडी वानकॉफ को अलेड़ी आपने देख रखा है मरीन फोर्ड वार के दोरान बट इस्टिल वहाँ पर वो उतने ओफेंसिव मोड में नहीं देखे थे जितने की हम रेवलुशनरी आर्मी से एकस्पेक्ट करते हैं लेकि फिर भी इतने स्ट्रॉंग फोर्स का लीडर हो ना और ये हमें बताता कि एक्चुली में ड्रैगन कितना पाउरफूल इंडिविजूल है वैसे रेवलुशनरी आर्मी कमिशन भी एक काफ़ी इंट्रेस्टिंग चीज है जो कि हमें ड्रैगन के बारे में और भी काफ़ी कुछ बताता है देखो यॉंग को क्या करते हैं कि भाई वन पीस खोजेंगे टेरिटरिस पर कब्सा करेंगे और वर्ल्ल गॉर्मेंट से बच बच के रहेंगे ना हम उनके रास्ते आएंगे और ना वो हमारे एक्सेट वाइट बियर और शैंक्स बाकी सबी यॉंकोस बस यही करते हैं फिट चाहिए वो ब्लैक बेर्ड हो बिग मॉम हो या काइट लेकिन लूफी के पाप क्या करते हैं लूफी के पापा सीधा वर्ल्ल गॉर्मेंट को ही टार्गेट कर रहे हैं जो उकाड़ ना उकाड़ लो हम तुम्हें हटा के रहेंगे Dragon का सबसे बड़ा गोल है कि World Nobles को हटा कि किसी भी तरह से World Government को खतम कर दे क्योंकि वो World Government को बिल्कुली पसंद नहीं करता उसके According World Nobles का बस यह काम है कि वो लोगों की Freedom चीन लेते हैं और इवन उन्हें जान से मार भी देते हैं अपने फायदे के लिए Most likely यह Hitred तब और भी जादे बढ़ गया था जब उसने ओहरा वाला कांड देखा था And eventually जब उसने World के Secrets को Discover किया था शायद तभी से Dragon नहीं चाहता कि किसी भी तरह से World Nobles इस World पे Control रखें Which actually means a lot of Guda Because अगर आपको पता हो तो सिर्फ एक World Nobles को Hit करने के लिए Kizaru को Shabandi Island पर भेज दिया गया था Even World Nobles को Rock से बचाने के लिए Garp ने Roger तक से हाथ मिला लिया था So इसका मतलब यही है और आप भी अच्छे से जानते हों कि World Nobles बहुत ही important है पूरे के पूरे One Piece में अगर कोई बंदा उन्हें सामने से चैलेंज कर रहा है और वो जिन्दा है And still he is preparing to fight them While defying the World Government इसका मतलब Monkey D. Dragon असली Chad है One Piece World का वैसे Chad से याद है अगर आपना Tinko Chad नहीं सब्सक्राइब किया तो जाके उसको सब्सक्राइब कर लो The Most Wanted Man versus the World Government इसकी fight भयांकर होने वाली है Monkey D. Dragon को Most Wanted Man कहना क्या सच में सही भी है या नहीं क्योंकि और भी characters है जो World Government के लिए उतने ही खतरनाक है जितना Dragon तो अगर हम इस पर बात करें और एक याउंको को देखें तो हाँ वो strong होते हैं बहुत strong है और किसी किसी के पास तो खुद की आर्मी भी होती है बस एक बार आप यह imagine करके देखो कि अगर Big Mom के सभी के सभी crew members और काईडो के सभी के सभी आर्मी वाले अगर साथ में मिल गया तो क्या होगा अब वापिस अपने topic पे आते हैं कि अगर काईडो एंड बिग मॉम साथ में मिल जाएं तो क्या वो world government को take down कर सकते हैं तो देखो इस पे मेरा एक अपना चोटा सा fact type है जो कि यह है कि world government को हराना is not like you ने power में हराना या फिर तुम इतने strong हो जाओ कि world government तुमें जो चाहे करने दे ये तो pirate king goldie roger भी already कर चुके हैं बट अब बात आती है कि आखिर world government को कैसे defeat किया जा सकता है तो इतनी auto the topic पक्चोदी करने के लिए कि revolutionary army is already doing that world government को तब defeat होगा जब कोई उनका परदाफाश कर देगा उनका असली चैरा लोगों के सामने ले आएगा और उनकी नीच हरकतों को actually में लोगों को दिखाएगा और ड्रैगन की revolutionary army ठीक यही काम कर रही है world government को defeat करने के लिए जितनी जादे power की जरूरत है ठीक उतने ही political पहुच भी होना बहुत जरूरी है और यह चीज revolutionary army के पास है जो कि मैं नहीं imagine कर सकता कि किसी यॉंगों के पास होगी अगर हम यॉंगों को उसके rule को देखें तो वो mostly grand line तक सीमित रहे जाती है बर revolutionary army की पहुच उससे भी कहीं जादे है गोंफिर कर बात वहीं पर आजाते है कि how strong is monkey d dragon देखो सबसे पहले तुम लोगों में से जो कुछ लोग ये वाली बात पर सवाल करते है और ये बोलते है कि monkey d dragon goldie roger से भी जादे strong है तो उनके लिए मेरा बस एक ही answer है dragon बहुत strong है but goldie roger is a monstrous man करेंटरी कोई भी करेक्टर गोली roger जितना strong नहीं है हाँ हमारा लूवी roger को सरपास कर देगा लेकिन अभी के टाइम पर करेंटली कोई भी करेक्टर नहीं है जो गोली roger जितना strong हो none of the young course, कोई fleet admiral, कोई गोरु से और ना ही dragon dragon है strong he is the leader of revolutionary army, the most dangerous criminal in the world the father of the main character बट वो खामा का किसी से नहीं बिढ़ता उसके aims और goals है, सिर्फ और सिर्फ वर्ल गोर्वर्मेंट को over through करना और सही बताऊं तो मुझे dragon black beard वाली vibe देता है सेम उसी के जैसा किसी से fall to fight ना लेना plan के हिसाब से चलना कम बोलना और उसके लिए भी सबसे main चीज़ है knowledge रही बात power की तो हमें ये चीज़ नहीं पता कि currently वो कितना powerful है लेकिन हमने already वीडियो में बात की है कि हम idea कैसे लगा सकते है it is safe to claim that based on high foreshadowing implications and story purpose that he is on the level of strongest characters in the one piece currently the emperors along with miho canakain यहीं पर अगर हम fact की बात करी रहे हैं तो pirate king इन सभी से एक level उपर थे Roger in Prime would beat any of these characters बहुत आराम से तो नहीं बठाव वो defeat कर सकता था but the most important question still remains in the mind of one piece fans और वो है कि आखिर इस बंदे का devil foot क्या है और इसकी wife कौन है monkey to dragon is the most mysterious character in the one piece world और हमें उसकी power या devil foot के बारे में कुछ भी नहीं पता हमें तो यह भी नहीं पता कि उसके बाद devil foot है भी या नहीं बटाओ थोड़ा समय पीछे चलते हैं 1072 से बहुत पीछे चलते हैं एपिसोड नमबर 52 पे जहां ओड़ा सिंसे ने पहली बार में मिलवाया था लूफी के पापा एक एमंकीरी ड्रैगन से महां ड्रैगन के आने से पहले क्या मजदूब निकल रही थी लेकिन जब ड्रैगन के एंट्री हुई तो तेज आंदी तूफान और बहुत तेज बारिश होने लगी थी वो इतनी तीज थी कि एवें च्छत भी तूट रहे थे और हमने बिजली भी गिरते हुए देखी थी जो कि सीधे सीधे जाके बगी के उपर गिरी थी इस गिफ्स दी आइडिया देट ड्रैगन है सम सॉट ओफ वेडर कंट्रोलिंग डेविफूट अबिलिटी बट इफ यू टेक अलुक एट रॉजर जब ग्रेट बैटल ओफ एडवर हुआ था यहाँ पर शीकी दा गोल्डन लाइन और रॉजर पैरेट्स के बीच में फाइट हुई थी तो वहाँ पर भी बहुत बड़ा तूफान आया था उसको भी डिफीट कर सकता वनपीस के वर्ल्ड में बात करें वाइफ की यानि कि लूफी की मम्मी जी कौन है देखो मैं पता है कि ड्रैगन ही लूफी का बाप है और लूफी की मम्मी कौन है और क्या वो हमें देखने को मिलीगी या नहीं तो हाँ हमें आगके चलकि ड्रैगन की वाइफ A.K.A. लूफी की मम्मी जी से इंटूडिउस करवाए जाएगा तो आखिर कौन है या और लूफी की मम्मी के बारे में हमें कभी बी वन पीस के वर्ल्ड में इंटूडिउस नहीं किया गया और उसके बारे में कोई भी information नहीं है कि आखिर वो कौन हो सकती है अभी के लिए हमें बस डादान को ही लूफी की मॉम बताय गया है वो भी हमें पता है कि वो foster mom है लूफी और एसकी तो में भी हमें बहुत ही जल इस question का answer मिल जाएगा वैसे जाते-जाते मैं तुम्हें बता दूँ कि एक interview में ओडा सेंसे ने बोल दिया था कि उन्होंने अलड़ी लूफी की मॉम्मी को ड्रॉक कर दिया है और जब दुबार ओडा सेंसे से लूफी के mom के बारे में question किया गया था उन्होंने बोला कि वो औरत कोई डेंजर लुकिंग बहुत जोर से बोलने वाली और बहुत ही बत्तमीज हो इसका मतलब ऐसा हो सकता कि कोई ऐसा करेक्टर था जोगी लोगों से मिस हो गया या फिर ये एक्चली में दादान को ये रेफरेंस दे रहे थे क्योंकि वो भी कि ड्रैगन के पास्ट को 1070 चैप्टर से भी जएदे चुपा के रखा गया है बट इसे तो बड़ी बात है जो कि हमें ओडसेंसे अभी नहीं बताना चाहरा ऐसे तुम्हें क्या लगता है कि आखिरी ओरत कौन होसकती है मुझे कॉमेंट सेक्ष्टम में ज़रूर बताना ब तो वो भी आप देख पाओगे सब्सक्राइब कर दो ताकि आप ऐसे और गजब के वन पीस कॉंटेंट को एंजोई कर पाओ मैं आप से में लोगा अगले वीडियो में सो अंटिल नेक्ट वीडियो प्ले ओन